मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काइं अकसर दूद का नाम सुनते ही कई लोगों का मुँव बन जाता है लेकिन अगर ठंडे दूद के फायदों के बारे में आपको बता चल जाए तो इसे रोजाना आप पीना शुरू कर देंगे ठंडा दूद ना सर्फ फायदों से भरा होता है बलकि टेस्ट में भी ये काफी ला जवाब होता है अगर गर्म दूद पीने के कई फायदे हैं तो ठंडा दूद भी फायदों में कम नहीं है ठंडा दूद पीने से असेडिटी, मोटापा, बार-बार भूग लगना आदी जैसी छोटी मोटी विमारियां दूर रहती हैं यहीं नहीं अगर आप जिन से आकर बुरी तरह से ठक जाते हैं तो ऐसे में तुरंत अनरजी के लिए ठंडा दूद किसी आउश्चती से कम नहीं है इसमें खोई, इससे खोई हुई एनरजी भी वापस आती है और मसल्स को रिपेर होने के लिए प्रोटीन भी मिलता है वैसे भी गर्मियों का मौसम है ऐसे में जब आपका कुछ ठंडा पीने का मन करें तो आप दूद आराम से पी सकते हैं आप चाहें तो इसे में किसी भी तरह का मन चाहा फ्लेवर मिला कर इसका मजा ले सकते हैं पर ठंडे दूद को पीने से पहले एक बात का खयाल रखना बेहर ज़रूरी है कि आपको सरती या जुकाम ना हो तो ठंडे दूद की तारीफ में तो हमने बहुत कुछ कह दिया है आपको अब आपको इनके फायदों की बारे में बता देते हैं सबसे पहला फायदा तो यह होता है कि अगर आप बिल्कुल ठंडा दूद पीएं तो शरीर को पहले उसे नॉर्मल तापमान पर लाने के लिए कालोरी बर्न करनी पड़ेगी और फिर उसे पचाना पड़ेगा इससे आपका मुटापा कंट्रोल में रहेगा बात करें अगर दूसरे फायदे की तो हलका गुनगुना दूद पीने से नींद आती है क्योंकि दूद में अमीनो ऐसे ट्रेप्टोफॉन पाये जाता है जोकि दूद गर्म होने तता स्टार्च वाले फूट के साथ पीने से दिमाग में घुश जाता है लेकिन ठंडे दूद में प्रोटीन होने की वज़ा से ऐसा नहीं हो पाता और इसी लिए इसको दिन में कभी भी पी सकते हैं बात करेंगे तीसरे फायदे की क्या आपने कभी ठंडे दूद को ऐसे टिटी मिटाने के लिए पिया है जी हाँ अगर आप धीरे धीरे अपनी आदत में ठंडा दूद पीना शामल करते हैं तो इससे पैप्टिक अलसर के कारण से पैदा होने वाला दर्द दूर हो जाता है बात करें अगर चौते फायदे की तो खाना खाने के बाद अगर आपको बार बार भूख लगती है तो आप ठंडा दूद पी सकते हैं आप चाहें तो ठंडे दूद में ओट्स में लाकर भी खा सकते हैं बात करते हैं पांचवे फायदे की गर्मी के दिनों में अगर आप cold coffee पीने के शौकीन है तो ऐसे में आपको एक बहुत थंड़ा दूद भी try करना चाहिए यकीन मानिए इसका स्वाथ भी आपको बहर पसंद आएगा और इसे पीते ही आप बिल्कुल तरुताज़ा महसूस करेंगे बात करते हैं छटे फाइदे की थंड़े दूद में electrolytes होते हैं जोकी शरीर को dehydration होने से रोकते हैं अगर आप दिन में दो ग्लास थंड़ा पानी पीते हैं तो आपका शरीर हमेशा hydrate बना रहेगा थंड़ा दूद पीने का अच्छा समय सुभा का वक्त है बात करते हैं साथवे फाइदे की थंड़े दूद में गैस को दबाने के गुण होते हैं जोकी खाना पचाने के लिए बेहत फाइदे मंद है ये फैट घी या तेल को आराम से पचा सकता है अगर इसमें अद्रक या मेच डाल कर पिया जाए तो इसका असर भी ज्यादा होता है बात करेंगे आठ फे फाइदे की जिम में भारी कस्रत करने के बाद अगर कोई एनरजी से भरी ड्रिंक पीनी है तो आप ठंडा दूद पी सकते हैं इसे मसल्स को रिप्यर होने के लिए प्रोटीन और शरीर को एनरजी मिल जाती है बात करते हैं नौ वे फाइदे की चेहरे पर अगर आप ठंडा दूद लगाते हैं तो इससे स्किन क्लीन और टाइट बनती है साथी साथ आपकी तवचा हाइडरेट और स्मूद भी हो जाती है तो हैनक कितने सारे फायदे ठंडे दूद के उमीद करते हैं इन फायदों की बारे में जानकर आप अपसे इससे दूद को याने की ठंडे दूद को ट्राइज जरूर करेंगे इसी के साथ चाहते हैं आपसे इजासत बहुत जल्द मिलेंगे फिलहाल अभी के लिए बोल् झाल